नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ इस वीडियो मेरे पास आप सबी स्टूडेंट के लिए कुछ अच्छी खबर है इस वीडियो मैं आपको यह बताऊंगा कि टोटल सीट्स किती इंक्रीज हुई है हर स्टेट में AWS के रिगारिंग यानि जो 10% सीट इस साल इंक्रीज होने वाले हैं उसके अलावा टोटल 25 सीट्स इंक्रीज होगी आगले दो साल में तो एक एक करके हम सब डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपको बता दूगा सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन-कौन से स्टेट में AWS के टेगरी इंक्रीज हुई है और उन स्टेट में टोटल कितने सीट्स इंक्रीज हुए है तो यहाँ पर लिस्ट है मेरे पास कि कौन-कौन से स्टेट में AWS के टेगरी इंक्रीज होने वाली है तो वह लिस्ट हम यहाँ पर देख लेते हैं अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि इन स्टेट में टोटल कितने सीट्स MCI के तरफ से एप्रूफ हो गई है यह 10 पर्शन रिजर्विशन के लिए तो यहाँ पर कुछ स्टेट का इंफोर्मेशन यहाँ पर देख लेते हैं तो आंदर परदेश की स्टेट में 360 सीट इंक्रीज हुई है आसाम में 174, बिहार में 190, 120 MBBS सीट 36 गड़ में गुजरात में 100 सीट इंक्रीज हुई है हिमाचल परदेश में 120, हर्याना में 110 MBBS सीट है जमु कश्मिर में 85, छारखन में 30, 155 MBBS सीट केरल में और मदर परदेश में 270 MBBS सीट एप्रूब हुई है महारास्ट में सबसे ज्यादा सीट इंक्रीज हुई है 970, additional सीट इंक्रीज होने वाले है यानि आल्मोस्ट 1000 MBBS की सीट इंडेव्लीज की विज़े से महारास्ट में इंक्रीज होगी ओरिशा में 100 MBBS की सीट है कंजाब में 100 MBBS की seats increase होगी रायस्तान में 450, तिलंगाना में 190 तिरिपूरा में 25 MBBS की seats उत्तरप्रदेश में 291, उत्रखंड में 75 वेस्ट बेंगाल में 450 MBBS की seats और EASIC की जो कॉलेज है उनमें 100 MBBS की seats increase हो रही है तो इस सब डाटा जो official है या MCI के official website से आया है तो इतना सा information मुझे आपके साथ share करना था अगर आपके ये वीडियो पसंद आये हो और ऐसे ही वीडियो हो देखना चाहते हो तो नीचे जो like का बटन है जो subscribe का बटन है उन्हें दबाना मत बुलिए धन्यवाद